uttarpradesh में ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट फरवरी में होना है। ऐसे में सरकार के तमाम दिग्गज विदेशों से राज्य में इन्वेस्टमेंट लाने को लेकर जीतोड़ मेहनत कर रहे हैं। वहीं MSME मंत्री राकेश सचान की अगुवाई में एक प्रतिनिधिमंडल यूएई से लौटा है। ऐसे में Raftaar media Uttar Pradesh state editor RC Bhatt ने MSME मंत्री राकेश सचान से खास बातचीत की है।
uttarpradesh सरकार लगातार investor summit, global investor summit की पूरी तैयारी कर रही है। अभी uttarpradesh के तमाम मंत्री, उप मुख्यमंत्री, उसके साथ साथ आईएएस अधिकारी विदेशों के दौरे पर थे। वहां उन्होंने उद्यमियों से बातचीत की uttarpradesh में बड़ा निवेश करने के लिए। आइए हम बातचीत करते हैं uttarpradesh के MSME मिनिस्टर राकेश सचान जी से, जो अभी विदेश दौरे पर थे और उन्होंने अब तक का सबसे बड़ा जो इन्वेस्टमेंट है uttarpradesh के लिए, उसके लिए एक बड़ी प्लेटफॉर्म तैयार की है। आइए हम बातचीत करते हैं। राकेश जी, किस तरह से देखते हैं ग्लोबल इन्वेस्टर समिट होने जा रहा है जनवरी में, उसके साथ साथ अभी आप दौरे पर थे, किन किन देशों में आप गए और किन किन उद्यमियों से बात हुई और किन किन क्षेत्रों में uttarpradesh में निवेश के लिए लोगों को आकर्षित किया आपने?
देखिए, मेरा ग्रुप यूएई में गया था, जिसमें हमारे साथ माननीय मुख्यमंत्री जी के आर्थिक सलाहकार वी के राजू थे और नरेंद्र भूषण प्रमुख सचिव पीडब्ल्यूडी, अनिल गर्ग प्रमुख सचिव सिंचाई और हमारे प्रमुख सचिव पर्यटन मुकेश मेश्राम जी और भी हमारे यूपी इन्वेस्ट के लोग थे और फिक्की के कुछ लोग थे। पूरे ग्रुप ने दुबई में जा कर के और हमने अपने वहाँ के राजदूत से पहले चर्चा की और वहाँ के जितने भी हमारे इंडस्ट्रियल उद्यमी थे, तो मूलतः तीन तरह के उद्यमी वहाँ पर हैं। एक तो भारत मूल के उद्यमी हैं जो कंपनी बनाकर वहाँ काम करते हैं, और शेख लोगों की कंपनी है और सरकार की कंपनी है, किंग की कंपनियाँ। तो तीनों कंपनी तरह की कंपनियों के जो सीईओ थे, जो उनके संचालक थे, उन लोगों से वन टू वन भी हम लोगों ने बात की, लगभग पचास लोगों से। और दूसरे दिन Abu Dhabi chamber of commerce में हम लोग गए और वहाँ पर 130 सदस्य हैं शेख लोग, उन लोगों ने भी बड़ी रुचि दिखाई और भारत आने के लिए उन्होंने भी आश्वस्त किया कि हम इन्वेस्टर समिट जो 10, 11, 12 होने जा रहा है उसमें आएंगे। और इसके बाद हम लोग वहाँ के जो Indian मूल के थे उन लोगों से भी वन टू वन उनका भी अच्छी रुचि थी, क्योंकि uttarpradesh में yogi जी के नेतृत्व में पहली बार सैंतीस सालों में दोबारा सरकार बनी है, तो एक बड़ा विश्वास जगह है। कानून व्यवस्था जो आज हमारी जीरो टॉलरेंस की नीति है, भ्रष्टाचार पे जो मुख्यमंत्री जी का एक्शन है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, रोड कनेक्टिविटी है, रेल कनेक्टिविटी है, एयर कनेक्टिविटी में जो जेवर एयरपोर्ट और हमारा अयोध्या का जो एयरपोर्ट बन रहा है, तो इन सबसे बड़ा एक आकर्षण है। और yogi जी के नेतृत्व और माननीय modi जी के नेतृत्व से देश की बड़ी मजबूती हुई है और दुनिया में मुल्क की अच्छी छाप लोगों के बीच में है। तो इन्वेस्टर प्रभावित भी है आने के लिए। और हमारे ग्रुप के द्वारा बाईस हज़ार नौ सौ करोड़ रुपए का एमयू हो गया और उसमें उन ग्रुपों के 90 परसेंट लोग अप्लीकेशन लेके India आ भी गए और लगभग पचास हज़ार करोड़ का इन्वेस्ट यूएई से आएगा, ऐसी हमें पूरी उम्मीद है।
किन किन क्षेत्रों में लोग आकर्षित हो रहे हैं? यूएई एक बड़ा बाजार है पूरे विश्व का अगर देखा जाए तो, और बहुत सारे क्षेत्र हैं जो uttarpradesh में अपने उद्योग धंधों को लगा सकते हैं, तो वो कौन-कौन से सेक्टर्स थे जिनकी आपकी वहाँ के लोगों से डिस्कशन हुई?
देखिए, यू यूएई में कुल मिलाकर के फ्रूट प्रोसेसिंग वहाँ तो कुछ है नहीं। वहाँ तो मान लो दो अबू धाबी में तेल निकलता है, दुबई पर्यटन है, तो जो भी वहाँ पर खाने पीने का सामान है वो सब बाहर से मंगाते ही हैं। तो फ्रूट प्रोसेसिंग की तरफ भी एमयू हुए हैं और ग्रीन एनर्जी में भी उन लोगों ने एक इन्वेस्टमेंट किया है। और दूसरा जो लुलु ग्रुप है वो चूँकि बनारस का कॉरिडोर बन जाने से ट्रैफिक बढ़ा है, अयोध्या का कॉरिडोर बन रहा है, तो इन लोगों ने नोएडा, अयोध्या, बनारस, गोरखपुर, इन तमाम जगहों पर अपने मॉल और होटल्स, तो इस तरह के आ, कुछ रियल एस्टेट पर भी यहाँ आने के लिए सहमति है।
और इस तरह से है, हर तरह से लोग आना चाहते हैं और पचास हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट चूँकि यूपी की स्थिति और यूपी की छवि बहुत अच्छी बन के उभरी है, इससे में प्रभावित हैं लोग और हर तरफ हर क्षेत्र में इन्वेस्टर आने के लिए तैयार है।
एक आखिरी सवाल ये था कि रोजगार, uttarpradesh के मुख्यमंत्री द्वारा जिस तरह से रोजगार को बढ़ावा दिया जा रहा है, तो इतना बड़ा ग्लोबल इन्वेस्टर समिट किया जा का आयोजन हो रहा है, तो निश्चित रूप से इससे कई लाख लोगों को रोजगार से जोड़ा जा सकता है। इस दिशा में क्या कहेंगे कि किस तरह से लोगों को जोड़ा जा सकता है?
देखिए, हम लोगों ने जो एमयू किया है तो उन लोगों से चर्चा भी की, तो उन्होंने जैसे हमारे यहाँ अभी तक बाईस हज़ार नौ सौ करोड़ रुपए का जो इन्वेस्टमेंट का एमयू हुआ है, उसमें दो हज़ार नौ सौ लोगों का, उनतीस हज़ार लोगों का सॉरी, उन्होंने रोज़गार देने का अपना प्रॉमिस किया है। और जो ये इन्वेस्टर समिट है, इसका पूरा लक्ष्य है कि एक करोड़ नौजवानों को रोज़गार मिले और इतना ज़्यादा इन्वेस्ट आए। और लगातार ये पहली बार माननीय मुख्यमंत्री जी की नेतृत्व में इस सरकार ने दुनिया के देशों में पहली बार दस्तक दी है। नहीं, uttarpradesh कभी जाता नहीं था कहीं। हमारे देश के अन्य प्रदेश थे, जैसे गुजरात हो गया और महाराष्ट्र हो गया, ये तमाम प्रदेशों के लोग दुनिया के तमाम देशों में जाते थे। कर्नाटक के ये सब लोग जाते थे तो वहाँ लोग आते थे। हम लोग गए तो लोगों ने ये कहा कि नहीं नहीं, आप तो पहली बार यूपी के लोग अपने यहाँ इन्वेस्ट के लिए आमंत्रित करने आए हैं। और यूपी की छवि भी ऐसी थी कि वहाँ उद्यमी चारों तरफ घूमता है, उसको तमाम तरीके की दिक्कतें आती हैं, उसको उद्यम लगाने के पहले वो इतना परेशान हो जाता है कि छोड़ के भगता है। हम लोगों ने उनको जो 25 पॉलिसी हम लोगों ने अभी कैबिनेट से पास की हैं, उनको भी हम लोगों ने उनको प्रेजेंटेशन में बताया। और एक सबसे बड़ा जो लोग दौड़ते थे, चारों तरफ घूमते थे, तो एक हम लोगों ने अपने MSME में एक अधिनियम अभी हम लोगों ने बनाया है, जिसमें ऑनलाइन कोई भी उद्यमी अगर उद्यम लगाना चाहता है, ज़मीन उसके पास है तो उसको बहत्तर घंटे में हम एनओसी दे देंगे और एक हज़ार दिन तक किसी भी विभाग का अधिकारी उसके उद्यम में जाएगा नहीं, उसके कारखाने में चेक करने नहीं जाएगा और एक हज़ार दिन तक वो सारी अपनी फॉर्मेलिटी कार्रवाई पूरी कर सकता है। ये अधिनियम हम लोगों के इस दोबारा की जो yogi जी की सरकार बनी तो सबसे पहले ये अधिनियम बना दिया गया कि कोई भी ऐसी छवि न हो कि हमारा उद्यमी परेशान हो रहा है कि एनवायरनमेंट की परमिशन के लिए घूम रहा है, कहीं 143 के लिए घूम रहा है, तो अब उसको कहीं घूमने की ज़रूरत नहीं, वो एक ऑनलाइन आवेदन करेगा, ऑनलाइन उसको अनुमति मिल जाएगी। और अब तक कम से कम दो दर्जन उद्यमियों को हम लोग इस योजना का लाभ दे चुके हैं, जो उद्यम उनके काम शुरू है।
यानी कि प्रभावी ढंग से योजनाओं को लागू करने के लिए खासतौर पर वो अपने उद्यम को सरलता से लगाएं। सरकार ने इस तरह के ऐसे अब नियम बनाए हैं कि उनको ढील दी जाए, चाहे स्टाम्प में 100 परसेंट छूट की बात हो या फिर अन्य की बात हो।
देखिए, मुख्यमंत्री जी का सख्त निर्देश है और पूरी सरकार का आदेश है, अधिकारियों के लिए भी एक संदेश है कि हमारी जो भी पॉलिसी बनी है उन पॉलिसी के तहत अगर कोई भी उद्यमी को अपना उद्यम लगाता है या उसको जो भी उस पॉलिसी से उसको लाभ मिलने हैं, उनमें किसी भी अधिकारी ने अगर कोई हिला हवाली की तो उसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, वो कोई भी अधिकारी हो। तो ये जिम्मेदारी तय करने की तय कर दी गई है और आगे किसी भी उद्यमी की अगर कहीं कोई शिकायत आती भी है और कहीं पर भी फाइल अटकती है, गलत टिप्पणी लगती है, तो ऐसे अधिकारियों को योगी सरकार माफ नहीं करेगी।
ये थे राकेश सचान, MSME मंत्री। सीधे तौर पर ये कहना है कि उनके द्वारा जिस तरह से यूएई में विजिट किया गया, पचास हजार करोड़ के इन्वेस्ट की पूरी संभावना है और और uttarpradesh में जो इन्वेस्टर समिट हो रहे हैं उससे कहीं ना कहीं एक करोड़ लोगों को रोजगार से जोड़ा जाएगा।
ठीक है, जाने की जरूरत नहीं है ना? नहीं, वो पुष्पांजलि खाली फोटो नहीं थी मैंने
कैमरामैन अविनाश के साथ आरसी भट्ट, raftaar media, लखनऊ।
ऊपर नहीं थी ना।